आज अपने पास है जोंट इसकी ये 350R यह जो इसकी की है जो की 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 का सिर्फ इतना काम है कि इसके अंदर एक सेंसर वो आपके साथ में रखना है आपको और बाइक आपकी आपकी ओन हो जाएगी इसे दूर जाओगे की को लेखे तब अभी जो है न मैं इसको ओन करूँगा तो यह नहीं होगी लेकिन हाँ की मेरे साथ में है तो मैं ओन करता हूँ इस रेड बटन से तो बाइक जो है ओन हो जाएगी जैसे कि ओन हो चुकी है वो जैसे ही मैं दूर जाओगा न तो बाइक जो आटोमेटिकली कुछ सेकिंड बाद बंद हो जाएगा आप देखना की मे इस चीजे में दिखा पाऊँ A2Z इसके Features बता पाऊँ तो चलिए करते हैं सबसे पहले फ्रेंट से ही फ्रेंट में जो है न गया आपको इसमें काफी बढ़िया ये फ्रेंट हेड लेंप मिल जाता है लेक डियरल आपको मिलती है एड लेंप आपको मिल जाता है LED में रिफ इसके मिलते हैं, फ्रेंट में जो काफी चोड़ा टायर है, साइज में आपको दिखा जता हूँ, क्या साइज रखा गया है, सो 120 सेक्षन का फ्रेंट में टायर रखा है, यहां पर आपको ब्रेक कैल पर काफी बड़िया क्वालिटी के मिलेंगे, कंपनी जो हिनके उपर मेंशन आप देख सकते हो, यहां पर रेफ्लेक्टर्स आपको मिल जाएंगे, नंबर प्रेट के लिए जो है अलग से यहां पर दिया गया है, सो काफी बड़िया लुक आ रही है, जैसे कि बनेली के हर बाइक में आता है, तो वैसे ही कुछ इसमें लुक्स आ रहा है, सो जोनटे इसकी जो 350 आ रहे है ना भाई, सीरियसली देखने में तो ऐसी है कि इसकी पब्लिक रियक्शन वीडियो बननी चीए, और वो जो है जल्दी ही चैनल पर आपको देखने हो, मिल जाएगी, उसके बाद में टायर मैंने आपको दिखा दिया है, साइड में जैसी ही आता हूँ ना, तो यहाँ पर आपको इंडिकेटर्स मिलते हैं, इंडिकेटर्स जो है मैं ओन कर लेता हूँ, और यहाँ पर सबसे पहला आप हैड्लेंप देखो इसका, तो कुछ ऐसी हैड्लेंप आपके अंदर मिलती है, इंडिकेटर है वो इसके फ्यूल टैंक के अंदर ही, इंटिग्रेटर्स मिलते हैं, साइड कावल्स में, सो कुछ ऐसे लग रहे हैं, इंडिकेटर्स, उसके बाद में साइड में आऊ, तो काफी बड़ा फ्यूल टैंक आपको मिल जाता है, इसके बाद में जो माइलेज है, वो हमने माइलेज टेस्ट अलड़ी कर रखा है, आप चैनल पे देख सकते हो, माइलेज आपको पता चल जाएगी, क्या माइलेज ये देती है, इंजिन जो है देखने में काफी बड़ा लगता है, सूपर बाइक से कम नहीं लगती है, यह जो बाइक है ना, साड़े तीन सो सीजी के है, बट भाई, किसी सूपर बाइक से कम नहीं है, देखने में बात कर लो, चाहे चलाने में बात कर लो एक्जोस्ट इसका देख लो इतना स्पोर्ट ही दे रखा है पीछे जो ओयल है ना रियर बेकिंग ओयल वो भी काफी शांदार लगता है इसके अंदर और इसका एक्जोस्ट है नीचे तक है मैं आपको दिखाता हूँ तो मतलब इतना बड़ा पार्ट नीचे लगा रखा है सिरियसली किसी सूपर वाइक से कम फील नहीं देती है यहाँ पर जो आपको 350cc का एंजन मिलता है जो कि 38.5.7 AC कुछ पावर देता है और जो टोर्क है वो 32.0 मिटर्स का देता है 32.0 मिटर्स जो है काफी अच्छा है यहाँ पर जो पीकप है वो आपको काफी बढ़िया मिलेगा वीली, स्टॉपी, सब आप इससे कर सकते हैं क्योंकि जो पफॉम्मेंस है वो इसकी जबरदस्त है 6-speed का gearbox है liquid cooling के साथ में आपको bike देखने को मिलती है front head जो है काफी बढ़ा आपको लगेगा उसके बाद side का जो looks है वो भी काफी बढ़िया है side से आप देखते हो तो पूरा जो है premium finishes में दे रखी है यहाँ पर R350 की जो है stickering है कुछ लोग इसको R350 कुछ 350R बोल देते हैं सो सेम ही चीज़े कोई दिक्कत नहीं है आप कुछ भी इसको बोल सकते हो क्योंकि समझने वाला समझ जाएगा उसके बाद में यह जो इसके front footrest है rear braking है यह rear footrest है यहाँ पर जापने को exhaust मिलता है काफी sporty feel जो ही है exhaust यहाँ पर दे देता है उसके बाद जो tail light है वो seat है वो भी काफी बड़ी हम आपको दिखाता हूँ tail light so tail light जो गईज यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे काफी बड़ी tail light दी गी है पूरी ही जो है काफी शांदार लग रही है काफी लंबी LED DRL से इसके अंदर दी है indicator जो इसमें नीचे मिलता आते है LED में और पीछे जो है आपको tire काफी बड़ा मिलता है 160 section का जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो काफी बड़ा disc के plus ABS आपको मिलता है wheel जो again प्लेट का पूरा system देखने को मिलता है पीछे मोन शुक सस्पेंशन है जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे उसके बाद साइट से लुक्स काफी बड़िया है इस साइट से देख लो चैक उस साइट से या आगे से पीछे से कहीं से भी single seat है बड़ split seat से कम नहीं है क्योंकि इसका जो design है हो split seat से भी उपर का है यहाँ पे जो पीछे rider के लिए भी जो अच्छी seat दीगी है like pillion के लिए भी और rider के लिए भी दोनों के लिए काफी बड़िया seat का उपसन दिया गया है यहाँ पे जो अपने tank है 15 लिटर का पुरा fiber में जो बना रखा है यह भी अंदर जो हो सकते है metal बट उपर से जो है fiber है उसके बाद में यहाँ पे अपने को side seat मिलता है काफी अच्छा मिलता है यह काफी अच्छी quality का है metal में उसके बाद में जो gear system of six speed आपको यहाँ पे मिलते है six speed gearbox उसके बाद sides and cutoff feature आपको यहाँ पे मिल जाएगा जो engine है वो आप देख सकते हो पुरा कुछ इस तरीक है जो compartment दिखता है इसका अब यहाँ मैं गाड़ी पर बाइक पर बैठा है उसके बाद सारे features में आपको बताता हूँ तो सबसे पहले बात करते है tank के बारे में अब यह खुलेगा कास है ऐसे तो खुलेगा नहीं तो इसके लिए अलग से बटन दिया गया है fuel का और seat का तो fuel पे जैसे मैं click करता हूँ कि यह देखो ओन हो गया है वो जैसे cars में नहीं खोलते है अपने ऐसे करके तो वह वाला इसके अंतर पूरा system है ऐसे करते हैं बंद हो जाता है इसके buttons के बारे में आपको बताता हूँ और जो mirrors हैं वो आपने देखी लिए हैं काफी अच्छी visibility आपको देते हैं जो levers है वो adjustable feature के साथ में आते हैं यह वाला भी और जो है यह वाला भी दोनों ही clutch and brake दोनों ही adjustable feature के साथ में आपको मिलेंगे यहाँ पर आपको passing light का button मिल जाता है यहाँ पर high beam low beam है यहाँ पर hazard का button आपको मिल जाएगा यह इंडिगेटर का button है उसके बाद में नीचे horn है एक एक features के बारे में आपको यहाँ पर फ्रेंट ब्रेकिंग ओयल जो है दिया गया है और इस साइड में आऊ तो ignition का button है eco और sports जो है mode इसमें मिलते तो यहाँ पर आप इसको click करके eco mode on कर सकते हो यहाँ fuel cap on करने के लिए नीचे seat open करने के लिए यह जो इसका main power button है एड यहाँ पर head lamp का button इसमें दिया गया है अभी जो eco में है तो मैंने हटा दिया है अभी जो आपको इसके dual barrel exhaust की sound सुनाता हूं तो start करते हैं start करने के लिए भी मेरे को clutch press करनी जरूरी है यहाँ पर सभी जो bike start हो गिये जैसे ही मैंने clutch press की और यहाँ पर जो light मिलती इसके buttons में वो भी काफी श्यांदार लगती है देख सकते हो तो चलिए sound सुनते है जो sound है वो भी काफी अच्छे है इसकी की है वो आप देख सकते हो बेसिक सी की है बिल्कुल sensor है बेसिकली इसके अंदर और इसका जो steering like handle है उसको भी आप adjust कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हो लगा गया है तो यहाँ पर क्याना मैं दोवारा से अपना वही ठीम लगा लेता हूं जो कि मेरा लेक्क फेवरेट है कि मैंने करक्कत है यहां पर सिंपल तो सिंपल मैंने क्लिक किया हूं यह आ गया तो यहां पर इसके अंदर ट्रिप एक चीज़ बदा दो आपको दो ही बटन है जिससे आप सिर्फ एक ही ट्रिप को जो है लेकि इसमें ट्रिप ए भी नहीं है सिर्फ एक ही ट्रिप है नीचे ओडोमेटर दिखा देता है सिर्फ साथ सो 38 किलोमेटर चली हुए नीचे जो पुरा टेमप्रेचर वगर है टायर की जो है एर प्रेसर वगर जो है पर उसके लावे क्या फीचर्स मिलते हैं सैट पे चलते ह लाएं अभी जोने यह आ गया है मेरे सामने पूरा इंटरफेस अब क्याना है कि मेरे को एक अप्लिकेशन डालनी है कार भी ट्राइड अपने एंड्रोइड में उसके बाद यह स्कैन करना है और देन मैं कनेक्ट करके कुछ भी कर सकता हूं मैप लगा सकता हूं स्क्रीन को म अप्लिकेशन मैंने डाल रखी है तो यहां पे मैं इसको कर लेता हूं अलड़ी मैंने कनेक्ट объяс हो रहा है फिलाल वाल देख सकते हो कि तो देखते हैं कनेक्ट होता है कि निक्रक्ट रहुत जैसी मैंने इस पर टैप किया तो कर्म देख रहे हो मैप अगया है इसके अंद bisa इस पर क्लिक किया अभी जोने स्टार्ट नाओ पर मैं करूंगा और यहां पर फूरी स्क्रीन मेरे फोन की इस डिस्प्ले में आ चुकी है जो कि आप देख पा रहे हैं यहां पर ठीक है अभी मैं जो है इसको फोन को होम बटन पर लेके जाता हूं और अभी जो हमें मैप लग पुडगाओं की लोकेशन मैंने लगा लिया है वह स्टार्ट मैंने कर दिया है यह देखो सेम मेरे मोबाइल में सेम इसके अंदर अभी जोना आपको अच्छे से दिखाता हूं मैं तो कुछ इस तरीके से काम करेगा यह लेकिन मोबाइल आपको ओन रखना पड़ेगा जैस इसलिए आप जो इसमें वीडियो बगारा भी देख सकते हो लाइक मैं कोई भी जैसे यूटूब चलाता हूं और यूटूब की वीडियो इसके अंदर आ जाएंगी जैसे ही मैंने यह वीडियो चला दी बस copyright ना है जैसे यह वीडियो आ रही थी ठीक है मैंने चलाई एंड यह जो इन इसके अंदर भी आ गई है तो देख रहे हो मतलब जवरदस्त बट ऐसा कभी भी मत करना क्योंकि राइट करते टाइम आप ऐसे जो है वीडियो बगारा मत देखना तो यह था यार काफी जवरदस्त फीचर जो कि मेरे को सीरियसली काफी बढ़िया लगा अभी ज दोवरा से मैं इसको लाइक ओन करता हूं तभी जो है दोवरा से ओन हो गिया बाइक अपनी और जो थीम है न वो देखो इसका लेक वाव जांटिस क्या थीम बनाया है सीरियसली इट्स अमेजिंग अभी जो है मैंने इसका टॉपस पी टेस्ट भी किया था वह भी आप वाल है तो उसको आप लोग जरूर देखना बाकि फिलाल जो ही छोटा सा वाकरांट था जिसमें मैंने सारे फीचर्स के बारे में आपको बताया तो चलिए इस मिलते भी नेक्स वीडियो में जो प्राइस हो मैंने आपको बता ही दिये ओन डोड जो है आप अपनी डिलर सी पर चेक कर सकते हैं जोन टेस्की पर तो चलिए मिलते हैं नेक्स स्वीडियों तब तक के लिए जाहिंद वाने वात्रम लाव्यों गाइस